दोस्तों, जब भी अपने किसी प्यारे जन से, जिनसे आप प्यार करते हो, बहुत बड़ी लड़ाई हो जाए तो उस गुस्से को कैसे शांत करें? वो जो आपके अंदर एक नेगेटिव ऊर्जा जागृत हो गई है, नफरत की फीलिंग पैदा हो गई है, उसको कैसे शांत करें, ये आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, कई बार अपनों से बहुत बड़ी से बड़ी लड़ाई हो जाती है, डिस्प्यूट हो जाते हैं, और वो इतने ताकतवर होते हैं, किसी बहुत बढ़िया कंस्ट्रक्शन कंपनी या ठेकेदार की तरह होते हैं, चंद ही पलों में आपके दिमाग के चारों तरफ एक दीवार खड़ी कर देते हैं जिसका नाम है ईगो, अहम। मैं, इसने मुझे ये बात कैसे बोल दी, इसने मेरे साथ ये कैसे कर दिया, इसकी हिम्मत कैसे हुई, ये है कौन। वो दीवार इतनी बड़ी हो जाती है कि आप उसके आर पार ही नहीं देख पाते, कुछ और नजर ही नहीं आता, बस नफरत नफरत नफरत। और फिर आप क्या चाहते हो? उनका नुकसान करना, उनको कुछ गलत बात कहना, बहुत ही गंदी बात कहना, फ्रस्ट्रेट करना, उनको हर्ट करना। आपके अंदर एक राक्षस का जन्म हो जाता है। और फिर वही होता है, आप पास्ट की, भूत की कोई गलत बात बोल देते हो, अपशब्दों का इस्तेमाल कर देते हो, कई बार तो हाथ भी उठा देते हो, या रिश्ता तोड़ने की बात कर देते हो, इस तरीके की बातें कर देते हो, और उनसे रिश्ते में परमानेंट गांठ पड़ जाती है, या सामने वाला और गलत बातें बोलता है और लड़ाई बढ़ती चली जाती है। तो दोस्तों, जब भी किसी अपने से आपकी ऐसी लड़ाई हो जाए, आपका अंतर्मन चाहता है कि ये लड़ाई खत्म हो जाए, लेकिन आपकी ईगो उस लड़ाई को खत्म नहीं होने देती, तो आपने एक छोटी सी टेक्निक अपनानी है। सिर्फ पांच मिनट के लिए अपनी आंखें बंद करके आपने ये सोचना है कि वो इंसान मर गया, उसकी मृत्यु हो गई किसी भी कारणवश, और आपका डिस्प्यूट सॉल्व नहीं हुआ, वो आपसे नाराज रहते हुए ही मर गया। कितनी पीड़ा होगी आपको। ये जो गुस्से वाले पल है ना, ये छोड़ के जो पूरी लाइफ उनके साथ जी है, अच्छाइयां उनके साथ जी है, उनका प्यार सब याद आने लगेगा कि ये तो कितने स्पेशल थे, कितने जरूरी थे, और चंद पलों की लड़ाई के बाद चले गए। आखिरी पल में दिमाग में सिर्फ लड़ाई रही, वो प्यार बेकार हो गया, वापस कैसे लाऊं, इनका साथ अब कैसे पाऊं, ये तो एक छोटी सी लड़ाई थी, ये इतनी अहम कैसे बन गई, क्या करूं। इस बात को इंटेंसिटी से और कंसंट्रेशन से इमेजिन करना, सोचना, कुछ ही मिनटों में आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, और वो जो भावना पैदा हो रही थी ना कि उनको हर्ट करने की, उनका नुकसान पहुंचाने की, वो हवा में उड़ जाएगी, और वो ईगो की दीवार प्यार के जेसीबी से ढह जाएगी।